Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. आज हम लोग एक्सरसाइज 3.7 को करने वाले हैं और इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं उनमें से आपको कई सारे क्वेश्चंस को अभी हम सॉल्व करने वाले हैं। लगभग हाफ क्वेश्चन इसमें करेंगे और हाफ क्वेश्चन नेक्स्ट वाले वीडियो में करेंगे। हमने जब इसका थ्योरी पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि इसका जो lecture है ना सॉल्यूशन वाला, वो देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम उसमें नए नए कॉन्सेप्ट्स को बताने वाले हैं। तो देखो अभी जो आपने lcm पढ़ा है ना और जो hcf पढ़ा है, उन सभी को कंबाइन करके जो उसके एप्लीकेशंस हैं वो सारे के सारे एप्लीकेशन इस वाले एक्सरसाइज में दिए हुए हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, अलग अलग क्वेश्चन में अलग अलग कॉन्सेप्ट्स आपके निकल कर करके आएंगे, ठीक है। तो lcm और hcf से रिलेटेड जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं वो सब आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे। तो चलिए हम लोग इसको शुरू कर लेते हैं। इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बेटा कह रहा है, ध्यान दोगे कि Renu purchases two bags of fertiliser of weight 75 kilogram and 69 kilogram. Renu नाम की एक महिला है जो खरीदती है दो बैग फर्टिलाइजर का, यानी कि दो बोरी फर्टिलाइजर खरीदती है। एक का वेट है 75 किलोग्राम और एक बोरी का वेट है 69 किलोग्राम, ठीक है। Find the maximum value of weight, आपको मैक्सिमम वेट का वैल्यू बताना है which can measure the weight of the fertiliser exact number of times, यानी कि ये जो 75 किलोग्राम है और ये जो 69 किलोग्राम है, ठीक है, ये दो अलग अलग बोरी में पैक है बेटा फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर मीन्स खाद होता है, ठीक है। अब आपको एक ऐसा वेट बताना है जो मैक्सिमम नंबर होना चाहिए जो इस दोनों को एग्जैक्ट नंबर में वो वेट कर दे। एग्जैक्ट नंबर में वेट कर दे मतलब कि एग्जैक्ट टाइम से, मान लो कि इसको पांच बार में वो वेट कर दिया और इसको सात बार में वेट कर दिया, ठीक है, बचना नहीं चाहिए। यानी कि ये जो वेट होता है, आप वेट देखते हो ना, one kilogram weight, two kilogram weight, three kilogram weight, five kilogram weight, ठीक है, टेन किलोग्राम वेट, बहुत बड़े बड़े वेट आते हैं जिसको आप यूं भी कह सकते हो कि बटखड़ा, बटखड़ा तुम जानते होगे, जो आप जाते हो जिससे आपको तौल कर कर करके सामान दिए जाते हैं, तो उन्हीं की बात की जा रही है कि सबसे बड़ा कौन से साइज का बटखड़ा होना चाहिए, वेट होना चाहिए, जिसको हम यहाँ पे एग्जैक्ट टाइम में मेजर कर सके। तो एग्जैक्टली हमें यहाँ पे क्या बोल रखा है, देखो मैक्सिमम, तो मैक्सिमम बोले ना बेटा, तो मैक्सिमम के लिए आपको hcf समझना है। hcf मतलब कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो गया, और अगर मिनिमम बोलता तो मिनिमम में लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। बस एग्जैक्टली इन्हीं बातों का ध्यान रखना है कि मैक्सिमम अगर पूछे तो आपको हाईएस्ट फैक्टर, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है और मिनिमम के लिए लोएस्ट कॉमन मल्टीपल निकालना है। तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इन दोनों का HCF निकाल देना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे वेट ऑफ टू बैग्स, यहाँ पे जो जो इंफॉर्मेशन है उसको लिख देते हैं। वेट ऑफ टू बैग्स, जो यहाँ पे दो बैग दिए हुए हैं उसका वेट कितना है बेटा, 75 किलोग्राम एंड 69 किलोग्राम, इसको हमने लिख दिया, ये आपको गिवन है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको मैक्सिमम वेट निकालना है ना, तो एग्जैक्टली हमने बताया कि मैक्सिमम के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, तो मैक्सिमम के लिए HCF निकालना पड़ेगा। अब इसका कॉन्सेप्ट मैं HCF पहले निकाल लेता हूँ, देन मैं बताऊंगा कि आखिर में HCF ही क्यों निकाला हूँ। तो जब आपको मैक्सिमम वेट निकालना है तो HCF निकालना पड़ेगा। किसका किसका HCF निकालना पड़ेगा, तो 75 का और 69 का बेटा HCF निकालना पड़ेगा। फटाफट से निकालो। देखो 75 का प्राइम फैक्टराइजेशन करो और 69 का प्राइम फैक्टराइजेशन करो। जब 75 का करोगे तो देखो 5 से आपको 25 टाइम्स में होगा, फिर 5 से 5 टाइम्स में होगा। तो तुम ऐसे कर सकते हो 5 इंटू फाइव इंटू फाइव, ठीक है। और 69 को प्राइम फैक्टराइजेशन में ऐसे करके कन्वर्ट करो, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन। अब ये तो आई थिंक आपको फिर से कटने वाला दिख रहा है क्या, वही कटने वाला दिख रहा है, नहीं कटने वाला दिख रहा है। तो एग्जैक्टली आप यहाँ पे क्या कर दो, यहाँ पे 5 से 25, नहीं नहीं ये बेटा मैंने फैक्टर प्राइम फैक्टराइजेशन ये गलत कर लिया, ये जो प्राइम फैक्टराइजेशन गलत किया ना उसको पहले सुधार लेते हैं। यहाँ पे जो 5 से होगा फिर फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है, और 2 बचेगा तो फाइव फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब यहाँ पे देखो 5 से 3 टाइम्स में लगेगा। अब ये क्या हो जाएंगे, तो 5 इंटू फाइव इंटू थ्री हो जाएंगे। ये थोड़ी सी गलती हो गई थी हमसे प्राइम फैक्टराइजेशन करने में, कोई नहीं। अब यहाँ पे 69 का कर लेते हैं, ये तो सही था, ये थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, थ्री इंटू ट्वेंटी थ्री कर लेंगे। अब तुम्हें पता है कि जब हम एच सी एफ निकालते हैं तो कॉमन देखते हैं, कॉमन होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो केवल और केवल 3 कॉमन है, तो एग्जैक्टली यहाँ पे जो हमें एच सी एफ निकल के आया वो क्या निकल करके आया बेटा, 3 निकल करके आया। इसका मतलब हमें ये पता चला कि 3 किलोग्राम ये मैक्सिमम वेट है जो इस दोनों बोरी को एग्जैक्ट टाइम में वेट कर देगा। मतलब क्या हुआ, देखो आपको यहाँ पे 75 किलोग्राम की एक बोरी है, 69 किलोग्राम की एक बोरी है। 3 से इसमें डिवाइड दो तो बेटा कितना हो जाएगा, जब आप 3 से यहाँ पे डिवाइड दोगे तो देखो 25 बार में इसको तौल कर करके हटा देगा। इसको 3 से डिवाइड दो, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और 23 टाइम्स में इस बोरी को वो वेट कर करके हटा देगा। तो एग्जैक्ट 23 टाइम्स ही तौलना पड़ेगा इसको, केवल और केवल 25 बार ही तौलना पड़ेगा, नहीं थोड़ा भी फर्टिलाइजर नहीं बचेगा। एग्जैक्ट टाइम में दोनों बोरी को ये 3 किलोग्राम एक ऐसा नंबर है जो वेट कर देगा। तो हमें एच सी एफ निकालने का मतलब पता चल गया। एच सी एफ वो बड़ा से बड़ा नंबर जो दोनों को कंप्लीटली डिवाइड कर दे, कंप्लीटली डिवाइड करेगा तो तभी तो कंप्लीटली वो वेट भी करेगा, इसीलिए हम लोग यहाँ पे hcf निकाले हैं। तो आपको क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट कि हमें क्यों hcf निकालना पड़ रहा है। hcf हमें इसलिए निकालना पड़ा क्योंकि वो एग्जैक्ट टाइम में उसको कटा दे। हमें पता है कि कोई भी नंबर अपने hcf से एग्जैक्ट टाइम में डिविजिबल होता है। तो एग्जैक्टली आप यहाँ पे लिख देंगे hence 3 kilogram, hence 3 kilogram is the maximum value, is the maximum. देखो मैक्सिमम को शॉर्टकट में मैंने ऐसे लिख दिया बेटा, is the maximum value of weight, of weight, ठीक है। ये वेट का मैक्सिमम वैल्यू है जो आपको फर्टिलाइजर को एग्जैक्ट टाइम में मेजर कर देगा। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड है। सेकंड में बोल रहा है कि 3 boys step off together from the same spot, यानी कि 3 लड़के हैं, ठीक है, और तीनों एक ही जगह से दौड़ना शुरू करता है, ठीक है। अब देयर स्टेप मेजर 63 सेंटीमीटर, 70 सेंटीमीटर एंड 77 सेंटीमीटर। देखो एक का थोड़ा सा छोटा है, 63 सेंटीमीटर, अ, की स्टेप है, ठीक है, थोड़ी सी छोटी स्टेप है। एक का उससे थोड़ा बड़ा है, सेवेंटी, 70 सेंटीमीटर है, और एक का 63 था, और एक का कितना है बेटा, तो 77 है। ये लो बेटा, ये सबके स्टेप यानी कि एक बार में वो 70 सेंटीमीटर चलेगा, फिर ये 77 चलेगा और ये 63 चलेगा। इसका मतलब ये हुआ बेटा। अब आपको यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कह रहा है देखना कि what is the maximum distance, sorry minimum distance. यहाँ पे बोल रहा है कि कम से कम कितना डिस्टेंस वो ट्रेवल करेगा। Should cover, show that all can cover the distance in complete step, कि उन सभी के जो स्टेप होने चाहिए वो कंप्लीट होने चाहिए। तो देखो यहाँ पे बेटा मिनिमम देख के तुमको पता चल गया, मिनिमम में हम lcm निकालेंगे या hcf निकालेंगे। तो एग्जैक्टली मैंने बताया कि मिनिमम हो तो हम वहां पे lcm निकालते हैं। तो हम फटाफट से क्या करते हैं, इसका lcm निकाल लेते हैं, फिर हम आपको कॉन्सेप्ट बताएंगे, ठीक है। तो फर्स्ट बॉय स्टेप जो मेजर है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं measure of, measure of first, first boy step, ठीक है। पहले जो लड़के हैं उसके मेजर कितना है बेटा, 63 सेंटीमीटर है। Measure of second boy step, जो दूसरे लड़के हैं उसकी स्टेप 70 सेंटीमीटर है। Measure of third boy step, जो तीसरे लड़के हैं वो 77 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे lcm निकाल लेते हैं। किसका lcm बेटा, तो इस तीनों का lcm निकालेंगे, 63, 70 और 77। तो इसका जब हम lcm निकालेंगे फटाफट से यहीं पे निकाल लो, 63 रखो, 70 रखो और 77 रखो, और एग्जैक्टली लॉन्ग डिवीजन मेथड यहाँ पे अप्लाई कर लो।
देखो बेटा हमें लग रहा है कि सेवन से सब सब कट रहे हैं, तो सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री और सेवन टेन जा सेवेंटी और सेवन एलेवन जा सेवेंटी सेवन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपको कम से कम दो वाला चेक करो, मैंने प्रीवियस Lecture में पढ़ाया था ना कि कम से कम दो चेक करोगे तो तुम्हारी जल्दी lcm निकल करके आ जाएगी। तो इसमें कोई भी दो नंबर है ही नहीं जिसे मैं मल्टीप्लाई करूं और एग्जैक्टली वो क्या हो जाए, तो वो डिविजिबल हो जाए। जैसे देखो कोई भी दो नंबर नहीं है जिसको मैं डिवाइड दे सकूं किसी नंबर से, मैं एग्जैक्टली ये कहना चाह रहा हूँ। ये नाइन थ्री से कटेगा, नाइन से कटेगा, कोई थ्री नाइन से कटने वाला नहीं है, टेन टू फाइव से कटेगा, कोई कटने वाला नहीं है, इलेवन तो कटेगा ही नहीं। इसका मतलब ये हो गया कि मेरा जो lcm निकलेगा ना यहाँ पे वो exactly seven into nine into ten into eleven आ जाएंगे। क्लियर हो रहा है? यानी नाइन टेन सेवन इलेवन, जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो एग्जैक्टली कितना आ जाएगा, सिक्स नाइन थ्री जीरो। तो इतने सेंटीमीटर आपको क्या निकल कर कर करके आ गया बेटा, ये डिस्टेंस निकल करके आया। अब इतना डिस्टेंस से हमें क्या पता चला कि ये जो डिस्टेंस है यही आपका क्या हो जाएगा, आपका यही आंसर हो जाएगा। आप लिख देंगे कि, अ, six nine three zero centimetre is the distance it should cover so that all can cover the distance in complete complete steps, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझो lcm निकालने से क्या हो गया, आप इस सिक्स नाइन थ्री जीरो को सिक्सटी थ्री से डिवाइड दो बेटा। जब तुम सिक्सटी थ्री से डिवाइड दोगे किसको, six nine six nine three zero को आप डिवाइड दे रहे हो, किससे डिवाइड दे रहे हो बेटा, सिक्सटी थ्री से, तो ये आपको आएगा वन हंड्रेड टेन। इसका मतलब ये पता चला कि ये वन हंड्रेड टेन स्टेप अगर कवर करेगा तो इतना डिस्टेंस पे पहुंच जाएगा, ठीक है, उसको वन हंड्रेड टेन स्टेप लगेंगे। अच्छा सिक्स नाइन थ्री जीरो को अब सिक्स नाइन थ्री जीरो नहीं लेते, हाँ एग्जैक्टली, इसको अब सेवेंटी से बेटा डिवाइड दे, ठीक है। तो जब सेवेंटी से तुम डिवाइड दोगे तो एग्जैक्टली सेवेंटी से डिवाइड देने पे यहाँ पे आपको कितना आ जाएगा, तो नाइन्टी नाइन आएगा। इसका मतलब कि ये जो है वो नाइन्टी नाइन स्टेप्स में ही इतना डिस्टेंस कवर कर लेगा। अच्छा, और यही सिक्स नाइन थ्री जीरो को अगर हम सेवेंटी सेवन से डिवाइड दें, ठीक है, तो सेवेंटी सेवन से डिवाइड देने पे जो आपको एग्जैक्टली आएगा वो नाइन्टी आएगा। अब यहाँ पे देखो ये नाइन्टी स्टेप्स में ही इतना डिस्टेंस कवर कर लेगा। तो lcm निकालने का फायदा क्या हुआ कि lcm एक ऐसा नंबर होता है जो सभी से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाता है, ठीक है। सिक्सटी थ्री से भी कंप्लीटली डिविजिबल होगा, देखो वन हंड्रेड टेन टाइम्स में, सेवेंटी से भी कंप्लीटली डिविजिबल होगा, सेवेंटी सेवन से भी कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो मिनिमम डिस्टेंस इतना ही है जो कोई वन हंड्रेड टेन स्टेप्स कवर कर कर करके पहुंचेगा, कोई नाइन्टी नाइन स्टेप्स, कोई नाइन्टी स्टेप्स कवर कर कर करके इस डिस्टेंस को कवर कर लेगा। तो एग्जैक्टली आपको यहाँ पे सारी की सारी चीजें समझ में आ गई है कि हमने क्यों मल्टी सॉरी क्यों मैंने lcm लिया, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं third number question. The length breadth and height of a room, इतना इतना इतना, देखो लेंथ इतना है, ब्रेथ इतना है और हाइट इतना है रूम का, ठीक है। फाइंड द लॉन्गेस्ट टेप, आपको लंबा से लंबा टेप का लेंथ बताना है which can measure the three dimension of the room exactly, जो तीनों को एग्जैक्टली मेजर कर दे बेटा। तो यहाँ पे बोल रहा है कि लॉन्गेस्ट टेप, तो लॉन्गेस्ट के लिए बेटा हम लोग क्या करेंगे, तो HCF निकालेंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल देंगे। तो पहले लिख देंगे length breadth and height of room, इन चीजों को लिख दो, लेंथ ब्रेथ, ठीक है, and height of room, and height of room. बेटा रूम का लेंथ ब्रेथ और हाइट तुमने निकाल लिया, तुम भी अपने रूम में लेंथ ब्रेथ और हाइट देख सकते हो कि क्या है। तो यहाँ पे आपको सेंटीमीटर में दिया हुआ है 825 सेंटीमीटर कॉमा 675 सेंटीमीटर कॉमा 450 सेंटीमीटर, ठीक है। इस तरीके से लेंथ ब्रेथ और हाइट आपको दिया हुआ है। यहाँ पे लॉन्गेस्ट बोला है तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, HCF निकालना पड़ेगा। तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे HCF निकालेंगे। किसका HCF निकालेंगे, तो 825, 675, 450, इन तीनों का हम HCF निकालने वाले हैं। तो क्या करने वाले हैं, 825 का बेटा यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन निकालो, क्योंकि आपको HCF प्राइम फैक्टराइजेशन से निकालना बहुत आसान हो जाता है। फाइव वन ज़ा फाइव, ये होगा थ्री बत्तीस, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, इसको फिर फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिर ये क्या हो जाएगा, थ्री से इलेवन टाइम्स में हो जाएगा। तो एग्जैक्टली यहाँ पे इलेवन लिख लो। तो अब यहाँ पे देखो five into five into three into eleven कर लोगे। अब यहाँ सिक्स सेवेंटी फाइव की भी हमें फै-, प्राइम फैक्टराइजेशन करनी पड़ेगी। तो अब हम यहाँ पे six twenty five, six seventy five है बेटा, यहाँ पे सिक्स सेवेंटी फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे हैं। फाइव वन ज़ा फाइव, सेवेंटीन हो गया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, थर्टी फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यानी three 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 five five, three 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 into three into three into five into five, exactly six seventy five का हो गया ना। अब उसी तरीके से फोर फिफ्टी का हमें प्राइम फैक्टराइजेशन करना पड़ेगा, तो यहाँ पे फोर फिफ्टी का भी कर लो। देखो फोर फिफ्टी का जब तुम करोगे तो फाइव से फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, जीरो हो गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन, जीरो हुआ। अब देखो थ्री टेन ज़ा थर्टी और टू फाइव ज़ा ट्वेंटी, यानी कि five three three two five, Five three three two five. Exactly आप इस तरीके से कर लो, फाइव थ्री थ्री टू फाइव। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं ना कि एच सी एफ देख लेते हैं। तो एच सी एफ आपको क्या होगा बेटा, तो जो जो कॉमन होंगे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक फाइव है और यहाँ भी एक फाइव है और यहाँ भी एक फाइव है, तो फाइव तो तीनों में कॉमन हो गया। दूसरा फाइव इसमें है, इसमें है और इसमें भी है। यहाँ पे देखो एक फाइव और एक फाइव और एक फाइव, तो सेकंड वाला फाइव भी कॉमन हो गया। अच्छा, अब तो फाइव इसमें है ही नहीं। अब देखो यहाँ थ्री है, यहाँ भी थ्री है और यहाँ भी थ्री है, तो एक एक थ्री सब में कॉमन हो गया। इलेवन भी सब में है क्या, तो इलेवन सब में नहीं है। तो एग्जैक्टली आपका जो एच सी एफ होगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव, तो ये सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर एच सी एफ आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम 75 सेंटीमीटर का कोई टेप लेते हैं, ठीक है, तो ये सबसे लंबा टेप है और ये एग्जैक्टली इसको भी कंप्लीट डिवाइड कर देगा, इसको भी कंप्लीट डिवाइड कर देगा और इसको भी कंप्लीट डिवाइड कर देगा। कंप्लीट डिवाइड करने का मतलब क्या हुआ, कंप्लीट यानी कि एग्जैक्ट टाइम में मेजर कर देगा, पांच बार छह बार, ऐसा नहीं कि साढ़े पांच बार में मेजर करेगा, साढ़े छह बार, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला, होने वाला है। जैसे कि हम देखने वाले हैं कि 825 को ये 75 कितनी बार में मेजर करेगा। किसको मैंने बोला बेटा, 825 को कौन सा मैंने कहा, तो एग्जैक्टली यहाँ पे डिवाइड देना पड़ेगा तुम्हें 75 से, तो ये 11 बार में इसको मेजर कर देगा लेंथ को। क्लियर हो रहा है? अच्छा, 675 को वो कितने में करेगा, किसको, 675 को अगर हम डिवाइड दे दें, किससे डिवाइड दे दें, 75 से, तो आपको एग्जैक्टली 9 आएगा, तो 9 टाइम्स में इसको मेजर कर देगा। अच्छा, इसको कितनी बार में मेजर कर रहा है, ये क्या है 450, और 450 को 75 से अगर आप डिवाइड दोगे तो 6 आएगा, और ये 6 बार में इसको इसको पूरा का पूरा मेजर कर देगा। तो एग्जैक्टली तुमको पता चल गया ना कि मैं यहाँ पे क्यों एच सी एफ निकाला। तो चलो, ये क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर था। और क्वेश्चन नंबर फोर में यहाँ पे जो क्वेश्चन फोर देख रहे हो इसमें क्या कह रहा है समझोगे। Determine the smallest three digit number which is exactly divisible by six eight twelve. तो बेटा जो सिक्स से भी डिविजिबल हो, एट से भी डिविजिबल हो, ट्वेल्व से भी डिविजिबल हो, वो इसका lcm होगा। ये बात आपको पता है ना कि lcm अपने सभी नंबर से डिविजिबल होता है। तो पहले हम क्या करेंगे कि इन तीनों का lcm निकाल लेंगे, क्योंकि वो lcm तो इन तीनों से डिविजिबल होगा, और उसके बाद चेक करेंगे कि वो lcm कौन से छोटे थ्री डिजिट के नंबर हैं जिसको डिवाइड दे रहा है। तो एग्जैक्टली हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम lcm निकालने वाले हैं, और वो भी lcm किसका, तो सिक्स एट ट्वेल्व का। लॉन्ग डिवीजन मेथड अपनाओ, जल्दी से आ जाएगा। सिक्स एट ट्वेल्व ले लो और यहाँ पहले टू से करो, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है। फिर यहाँ पे थ्री से कर लो, क्योंकि थ्री से थ्री और सिक्स दोनों डिविजिबल है, तो यहाँ पे थ्री वन जा थ्री, फोर को कॉपी कर लो क्योंकि थ्री से डिविजिबल नहीं है, थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे टू से करो, टू वन को तो कॉपी कर लेना पड़ेगा, टू टू ज़ा फोर और टू वन ज़ा टू। अब कोई भी ऐसा नंबर नहीं है दो जो किसी एक नंबर से डिविजिबल हो जाए, तो हमारा lcm जो हो जाएगा वो कितना होगा, two three two two, two into three into two into two. तो एग्जैक्टली सॉल्व कर, दो दूना चार थी बारह दूना चौबीस, यानी कि ट्वेंटी फोर आ गया। तो ये ट्वेंटी फोर एक ऐसा नंबर है जो सिक्स से भी डिविजिबल है, एट से भी डिविजिबल है और ट्वेल्व से भी डिविजिबल है। अच्छा जी, ये बात तो हमें पता चल गया। अब हमें यहाँ पे क्या बोल रहा है कि स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर आपको बताना है जो एग्जैक्टली इन तीनों से डिविजिबल है, यानी इन तीनों का डॉन ये ट्वेंटी फोर है बेटा। अगर उन तीनों से डिविजिबल होगा तो उसके बाबूजी से भी डिविजिबल होगा। बाबूजी समझ रहे हो मेरे कहने का मतलब, उसका lcm हो गया। lcm एक ऐसा नंबर है जो आपको उन सभी नंबर से डिविजिबल होता है जिसका जिसका आप जिस जिस नंबर का lcm निकालते हो, ठीक है। तो जो इन सब तीनों से डिविजिबल है वो उसके lcm से भी डिविजिबल है। तो देखो आप यहाँ पे देखना, ट्राई करना थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर। अगर तुम ट्वेंटी फोर को फोर से मल्टीप्लाई करते हो तो नाइन्टी सिक्स आता है, और ट्वेंटी फोर को तुम मल्टीप्लाई करते हो बेटा फाइव से जस्ट आगे वाले से, तो ये आ जाता है आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी। अच्छा, यानी कि वन हंड्रेड ट्वेंटी जो है वो थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर है जो इस ट्वेंटी फोर से डिविजिबल है। तो ट्वेंटी फोर से डिविजिबल कहने का मतलब क्या हो गया कि ट्वेल्व से भी है, एट से भी है, सिक्स से भी है। तो आपको यहाँ पे पता चल गया कि one twenty is the smallest three digit number. one twenty is the smallest three digit number, smallest three digit number number which exactly divisible by which is which is exactly exactly divisible by divisible by किससे किससे बेटा, तो six eight and six eight and twelve, जो सिक्स से भी एट से भी और ट्वेल्व से भी। क्यों? क्योंकि उसके lcm से डिविजिबल है। अच्छा, ये वन ट्वेंटी से अगर छोटा लोगे तो वो नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, और नाइन्टी सिक्स तो बेटा टू डिजिट का नंबर होता है, बट हमें बोला है कि थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर चाहिए एग्जैक्टली। अच्छा, इसको ऐसे भी निकाला जा सकता है कि थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर कौन है, हंड्रेड है। तो अब आप क्या करो कि हंड्रेड को ट्वेंटी फोर से डिवाइड दो, यानी कि lcm से डिवाइड दो, तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन्टी सिक्स बेटा, है ना नाइन्टी सिक्स, यानी कि फोर रिमाइंडर आ गया। अब आपको क्या करना है, फोर में क्या ऐड किया जाए जो ट्वेंटी फोर से डिविजिबल हो जाए। तो तुम कहोगे सर फोर तो ऑलरेडी इसके पास है, ट्वेंटी फोर कंप्लीट करने में बीस की कमी हो रही है, इसमें से इसको घटा दो, ट्वेंटी फोर में से फोर को सब्ट्रैक्ट कर दो, सर इसमें बीस की कमी हो रही है, अगर इस हंड्रेड के पास बीस और होता, फोर तो ऑलरेडी है, बीस और होता तो ये ट्वेंटी ये 24 से डिविजिबल हो जाता, इसका मतलब क्या है कि आप क्या करो, उस 100 में ये 20 को बेटा ऐड कर दो, तो एग्जैक्टली 120 सर एक ऐसा नंबर होगा जो 24 से डिविजिबल होगा। तो लो बेटा यहाँ तुमने निकाल लिया 120। तो यहाँ पे आप ऐसे भी कर करके निकाल सकते हैं, अगर समझ में नहीं आए, मल्टीप्लाई करने का ना मन करे तो ऐसे डिवाइड दे लियो, और डिवाइड देने के बाद समझ जाइयो कि यहाँ पे क्या हमें नंबर चाहिए जो हमें डिवाइड देंगे 24 से तो आ जाएगा। चलो अपन ने यहाँ फोर्थ क्वेश्चन नंबर को देख लिया कि इसमें हमें क्या-क्या करना चाहिए। ठीक उसी तरीके से 5 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला है कि greatest 3 digit number exactly divisible by 8, 10 और 12। तो जो 8, 10 और 12 से डिविजिबल होगा वो इसके lcm से भी डिविजिबल होगा। ये बात को आप एकदम ध्यान में रखोगे बेटा। मैंने क्या कहा कि अगर कोई नंबर 8 से 10 से 12 से एक साथ डिविजिबल है, इसका मतलब कि वो इसके lcm से, lcm इसका डाउन होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे lcm निकाल लेंगे, किसका, 8, 10 और 12 का। चलो फटाफट से lcm निकालो, 8, 10 और 12 लॉन्ग डिवीजन मेथड से निकाल लो। अगर आपको लॉन्ग डिवीजन मेथड नहीं आता देन जाकर करके आप lecture देखो, मैं प्रीवियस वाले lecture में सारी चीजों को बताया हूँ और वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक मिल जाएगा, तो देखना जरूरी है बेटा। इसी बीच में क्या करोगे, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, ठीक है। और सब्सक्राइब आपने कर दिया है देन थैंक यू, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दो ताकि इस वीडियो की मदद से उसकी भी नॉलेज इंप्रूव कर जाए। देख रहे हो कितने डिटेल से पढ़ा रहा हूँ, तुम्हारे लिए मेहनत कर रहा हूँ, इतना तो कर ही सकते हो अपने फ्रेंड के साथ शेयर, जो पढ़ने वाले आपके फ्रेंड हैं, ठीक है। मिलकर पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, मन लगा के पढ़ो, जरूर आगे जाओगे तुम लोग मिलकर कर। चलो यहाँ पे देखते हैं 5 नंबर क्वेश्चन में हम lcm निकालेंगे। कैसे lcm निकालेंगे बेटा, यहाँ पे ध्यान दो। हम 2 से डिवाइड देंगे तो टू फाइव फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अरे आसान है सर, आसान है, इतना आसान आप क्यों बता रहे हैं बेटा, बताना पड़ेगा ना क्योंकि सॉल्यूशन करा रहे हैं, तो सॉल्यूशन करा रहे हैं तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। एग्जैक्टली यहाँ पे देखो फिर 2 से डिविजिबल टू टू ज़ा फोर, फाइव को कॉपी कर लो क्योंकि 2 से तो डिवाइड होता नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स होगा। अच्छा अब कोई ऐसा दो नंबर ही नहीं है जो किसी एक नंबर से डिवाइड हो, तो हम यहीं पे ब्रेक कर देंगे, रोक देंगे और lcm निकालेंगे। lcm निकालेंगे कितना आएगा, two into two into two into five into three. Exactly multiply कर बेटा कितना आता है, दो दूना चार दूना आठ, आठ पच्चीस चालीस, चालीस दिया चालीस दिया एक सौ बीस, <laughs> फोर्टी थ्री ज़ा वन हंड्रेड ट्वेंटी, यानी कि ये आ जाएगा 120, ठीक है। वैसे तुम कर सकते हो ना इंग्लिश में, मैंने हिंदी में कर दिया तो क्या तुम्हें हंसी आ रही है। टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर्टी थ्री ज़ा वन हंड्रेड ट्वेंटी एग्जैक्टली। अब यहाँ पे देखो कोई नंबर अगर एट टेन ट्वेल्व से डिविजिबल है, इसका मतलब क्या हुआ कि वो उसके lcm से भी डिविजिबल होगा, यानी वन ट्वेंटी से भी डिविजिबल होगा। तो आपको ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर कौन सा है, तो ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर बेटा नाइन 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 है, ये ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर होता है। तो अब आपको यहाँ पे चेक करना है कि नाइन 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 के जस्ट पहले वाला कौन सा नंबर है जो वन हंड्रेड ट्वेंटी से डिविजिबल है। तो आप ऐसे ही मल्टीप्लाई करके देखोगे कि ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स होता है, यानी कि अगर एट टाइम से मल्टीप्लाई करोगे तो एग्जैक्टली ये कितना होने वाला है, नौ सौ साठ होने वाला है। तो यहाँ पे ट्वेल्व एट ज़ा आपने मल्टीप्लाई किया तो नौ सौ साठ आया, ठीक है। अच्छा, ट्वेल्व को नाइन से मल्टीप्लाई करके देख लो, तो नाइन से मल्टीप्लाई करोगे तो एग्जैक्टली तुम्हें दस सौ अस्सी आएगा। ट्वेल्व नाइन ज़ा वन हंड्रेड एट, तो दस सौ अस्सी आ गया, वन थाउजेंड एटी। अब ध्यान दो कि ये जो वन थाउजेंड एटी है, ये वन थाउजेंड एटी आपको पता चल रहा है कि ये फोर डिजिट नंबर आ गया। इसका मतलब ये है कि थ्री डिजिट में सबसे बड़ा नाइन हंड्रेड सिक्सटी ही हो सकता है जो वन हंड्रेड ट्वेंटी का मल्टीपल है। तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे कहेंगे कि hence nine hundred sixty is the greatest three digit number, is the greatest greatest three digit number, three digit number which is exactly divisible by, exactly यहाँ पे डायरेक्ट लिख दो exactly, exactly divisible by, exactly divisible by किससे किससे बेटा डिवाइड हो रहा है, तो वो eight ten and twelve, eight ten and twelve, eight ten twelve से वो डिवाइड हो जाएगा। अच्छा, और तुमको ऐसे अगर नहीं आइडिया लगाने आ रहा है कि मैं कितना से मल्टीप्लाई करूं, देन तुम्हें क्या करना है ना कि इसको डिवाइड दे देना है। किससे डिवाइड दे देना है, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी से डिवाइड दे देना है। तो ठीक है, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी से एट टाइम्स में डिवाइड दोगे तो यहाँ पे नाइन हंड्रेड सिक्सटी आएगा। नाइन हंड्रेड सिक्सटी आ गया, तो अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर, तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको एग्जैक्टली कितना आ जाएगा, थर्टी नाइन आएगा क्या बेटा। यहाँ पे देखोगे तो आपको बारह अठे छियानवे यानी कि नौ सौ साठ। तो आपको यहाँ पे देखो रिमाइंडर क्या आ गया बेटा, यहाँ पे रिमाइंडर आ गया थर्टी नाइन। अब आप देखोगे कि ये थर्टी नाइन एक्स्ट्रा है, ये क्या है, थर्टी नाइन मेरा एक्स्ट्रा है। अगर हम इसमें से थर्टी नाइन को सब्ट्रैक्ट कर दें देन वन ट्वेंटी से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। तो नाइन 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 में से थर्टी नाइन को आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो एग्जैक्टली नाइन हंड्रेड सिक्सटी आएगा, और यही नाइन हंड्रेड सिक्सटी ऐसा नंबर होगा जो थ्री डिजिट का ग्रेटेस्ट भी होगा और वन हंड्रेड ट्वेंटी से डिविजिबल भी होगा। वन हंड्रेड ट्वेंटी से डिविजिबल का मतलब इसके सभी नंबर से, जैसे एट टेन एंड ट्वेल्व से भी डिविजिबल होगा। तो आप ऐसे कर करके भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
यहाँ पे देखो सिक्स नंबर में क्या कह रहा है, सिक्स में कह रहा है कि the traffic light at three different road crossing change after every forty eight, 48 second. देखो जो ट्रैफिक लाइट है ना, ठीक है, जो रोड क्रॉसिंग पे लगा हुआ है, तुमने देखा है रोड क्रॉसिंग पे, अ, जो स्ट्रीट लाइट लग, स्ट्रीट लाइट नहीं बेटा, ट्रैफिक लाइट, वहाँ से ट्रैफिक कंट्रोल होती है, कौन गाड़ी पास करेगी, कौन से रूट की गाड़ी निकलेगी, वो वहाँ पे ट्रैफिक पुलिस होते हैं जो उसको कंट्रोल करते हैं। तो एग्जैक्टली ये सब चीजें तुम जानते हो। तो एक लाइट 48 सेकंड के बाद चलती है, एक लाइट 72 सेकंड पे जलती है, और जो एक लाइट है वो 110 सेकंड पे, 108 सेकंड पे जलती है। ठीक है बेटा, जलती है यानी कि लाइट जल रही है। इफ दे चेंज साइमल्टेनियसली, अगर वो एक साथ, साइमल्टेनियसली मतलब कि एक साथ अगर चेंज होता है एट सेवन ए एम, 7 बजे सुबह में, at what time will they change simultaneously again, तो वो कितने बजे फिर से एक साथ चेंज होगा। 48 सेकंड के बाद एक चेंज हो जाएगा, ये तो चेंज होगा ही नहीं, वैसे ही रहेगा। ये 72 सेकंड के बाद चेंज होगा, फिर ये 108 सेकंड के बाद चेंज होगा, जब तक कि 48 वाला दो बार चेंज हो जाएगा, दो बार मार लेगा। ठीक है, उसी तरीके से आपको क्या करना है कि इसका lcm निकालना है, और lcm आप निकाल लोगे तो आपको ये पता चलेगा कि वो ऐसा टाइम होगा जहां पे वो ऐसा नंबर होगा, ऐसा टाइम होगा जो इन सभी टाइम से सब डिवाइड हो रहा होगा। तो एग्जैक्टली हम क्या करेंगे, यहाँ पे lcm निकालेंगे। किसकी किसके lcm, तो यहाँ पे 48, 72 एंड 108 की lcm। तो आपको यहाँ पे लॉन्ग डिवीजन मेथड को फॉलो करना है। लॉन्ग डिवीजन मेथड जब तुम अपनाओगे, आता है ना ये, ओए नहीं आता है तो जाकर करके देखो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है कैसे डिवाइड दिया जाता है, और वहां नहीं देख सकते तो एटलीस्ट यहाँ तो देख सकते हो, यहाँ पे ध्यान दो। हमने यहाँ पे क्या किया कि ये 2 से पहले डिविजिबल है, 2 से दे दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा, ठीक है। अब टू टू से मैंने कर दिया, फिर 2 से कर दो 12 और 2 से 18 और 2 से 27, ठीक है, इतना तो आ ही गया होगा तुम्हें। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू नाइन ज़ा एटीन, ओ शिट ये नहीं कटा तो 3 कर लेंगे। अच्छा सुनो, 3 से सब कट रहा है, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। देखो फिर 3 से ये डिविजिबल हो जाएगा, 2 को उतार लो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब 2 और 3 कोई एक नंबर से कटेगा नहीं कटेगा, बस यहीं पे हमने रहने दिया। lcm यहाँ पे निकाले, सभी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू टू टू, तीन बार टू और एक चार बार टू, वन टू थ्री फोर, ठीक है। उसका 3 कितने टाइम्स है बेटा, 1 2 3 टाइम्स है, यानी कि 3 को 3 टाइम्स हमें मल्टीप्लाई करना है। तो एग्जैक्टली यहाँ पे करो टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, और 16 यहाँ पे हो गया बेटा, यहाँ से यहाँ तक मल्टीप्लाई करने पे 16 हुआ, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, और यहाँ से यहाँ तक मल्टीप्लाई करने पे 27 हुआ।
और जब आप 16 और 27 को मल्टीप्लाई करोगे तो एग्जैक्टली आ जाएगा 432, ठीक है। तो ये 432 आपका क्या निकल कर करके आया है, तो एग्जैक्टली lcm निकल के आया है। यानी आपको ये पता चला कि जो लाइट चेंज होगा अब 432 सेकेंड्स के बाद चेंज होगा, और जो चेंज होगा वो सब एक साथ चेंज होगा, क्योंकि 432 48 से भी डिविजिबल होगा, 72 से भी डिविजिबल होगा, 108 से भी डिविजिबल होगा, यानी इस बार सब लोग एक साथ जल रहे होंगे, ठीक है। आप तो नहीं जलते हो ना किसी से, बिल्कुल भी नहीं जलना, और जलना भी होगा तो कैसे जलना, सूरज की तरह जलना। समझ में आ रही है बात? यहाँ पे देखो उतना ज्यादा भी मत जलना, फिर दूसरों को प्रॉब्लम हो जाएगी। वन फोर थर्टी टू है तो आप 432 को समझ चुके हैं कि लाइट विल चेंज टुगेदर, यहाँ पे आप लिख दो light will change, light will change together, ठीक है, यहाँ पे together, light will change together after, after every, every four, every four hundred thirty two second, second. यहाँ पे देखो एक साथ वो 432 सेकेंड के बाद ही लाइट चेंज करेगा। तो आपको ये बात समझ में आ रहा है कि ये कितना सेकेंड और कितना मिनट हुआ। तो आप इसको क्या करोगे कि 432 को 60 से डिवाइड दोगे, क्योंकि 60 मिनट बराबर 1 सेकेंड होता है। सॉरी उल्टा मैंने नहीं कह दिया, 60 मिनट बराबर 1 सेकेंड होता है बेटा, 60 सेकेंड बराबर 1 मिनट होता है। ये बात को अच्छे से ध्यान में रखना। 60 सेकेंड, मैंने क्या कहा, 60 सेकेंड में कितने मिनट्स होते हैं, तो 1 मिनट होता है सर, ज्यादा नहीं होता। तो हम 60 से डिवाइड दे रहे हैं, तो देखो यहाँ पे सिक्सटी सेवन ज़ा फोर्टी टू, यानी कि 420 आया, ठीक है। 420 लोगों से बच करके रहना, ठीक है, बड़े खतरनाक किस्म के होते हैं ये लोग। 420 आ गया, आ गया तो आ गया, हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 12 बचेगा। इसका मतलब ये हो गया कि 7 मिनट और 12 सेकंड इसको बोलेंगे बेटा, क्योंकि ये 12 रिमाइंडर बच गया सेकंड में और ये 7 मिनट आ गया। तो अब आप ये कह सकते हो कि एग्जैक्टली वो 7 मिनट 12 सेकंड के बाद चेंज करेगा। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो एवरी 432 सेकंड, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो ब्रैकेट में देकर करके कि seven minute, seven minute twelve second. बेटा दोनों बात तो सेम हो गया। तो अब आपका जो टाइम हो गया वो कौन सा टाइम हो गया, तो एग्जैक्टली सेवन ए एम में था ना, तो आप लिखोगे seven A M, seven hour seven minute and twelve second. तो ये आपका टाइम हो गया बेटा। इसी टाइम पे वो क्या करे, ये ए एम की मैं बात कर रहा हूँ, ए एम, ठीक है।
एंटी मेरिडियन की मैं बात कर रहा हूँ, जो सुबह वाली बात होती है, तो सात बज के सात मिनट बारह सेकंड पे एग्जैक्टली वो फिर से एक साथ बदलना शुरू कर देगा। तो फाइनली हमने आपको यहाँ पे क्वेश्चन सिक्स तक की पूरी की पूरी कॉन्सेप्ट्स को मैंने बताया, lcm hcf निकाल करके बताया, जो भी सॉल्यूशन होता है उस सॉल्यूशन को मैंने बहुत अच्छे से कर कर करके दिखाया है। आपको क्या करना चाहिए तो कि अच्छे से अगर आपने बनाया है तो ठीक है, नहीं बनाया तो अपने क्वेश्चंस को सुधार लेना चाहिए और बना लेना चाहिए, ठीक है। फिर हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में। आज की कहानी यहीं तक रखते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया देन फिर एक बार आपसे रिक्वेस्ट है हमारी कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियोस को ज़रूर लाइक कर दो, ठीक है, क्योंकि लाइक करना भी बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चे देख लेते हैं बट उसको लाइक नहीं करते हैं, जिसकी वजह से हमारी लाइक बहुत कम होती है और आपके सपोर्ट से ये चैनल बहुत आगे जाएगा, ये तो हमें बहुत उम्मीद है, ठीक है। Okay bye, good night.